अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आप सभी का हमारे Notebook Life यूट्यूब चैनल में तहे दिल से खुश आमदीद हैं।
दोस्तों, क्या आप जानते हैं समुंदर का कोई पड़ोसी नहीं होता और ना ही बादशाह किसी का कोई दोस्त होता। ये नसीहत अल्लाह पाक के वली हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को दिए हैं। दोस्तों, याकूब अलैहिस्सलाम के वाक़या पर वीडियो हमारे चैनल पर है, आप ज़रूर इसे देखें। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। Hazrat Nasiruddin Chiragh Dehlavi सिलसिला चिश्तिया के बहुत बड़े बुजुर्ग थे। आप Hazrat Nasiruddin Chiragh Dehlavi दिल्ली में रहते थे। चिराग दहलवी इसीलिए आपको कहते हैं और ये सरकार महबूब इलाही के बड़े चहीते खलीफा और जानशीन हैं। लोगों ने देखा कि नसीरुद्दीन चिराग दहलवी की मकबूलियत बहुत है। नसीरुद्दीन चिराग दहलवी को खिलाफ बादशाह को चुगली कर दी। ये Hazrat Nasiruddin Chiragh Dehlavi हैं, इनके बड़े मानने वाले हैं, बड़ी मोहब्बत है, खानकाह बड़ी भीड़ लगी रहती है, इनको किसी तरह से यहां से हटाओ। बादशाह ने बोला कि वो अल्लाह वाला बंदा है, छोड़ दो उसको, उसके के हाल पे, बड़ा नेक है। नहीं नहीं, वह एक दिन बगावत करेगा, आपका तख्ता उलट देगा। बादशाह सोचा, इन बेवकूफ़ लोगों Hazrat Nasiruddin Chiragh Dehlavi के रूहानियत के बारे में कुछ पता ही नहीं है। बादशाह ने कहा, ठीक है, तुम लोग जो कहो मैं करूंगा, बशर्ते पहले Hazrat Nasiruddin Chiragh Dehlavi के बारे कुछ जान लो मुझे से। ऐसा क्या है जो हम Hazrat Nasiruddin Chiragh Dehlavi के बारे में नहीं जानते? ठीक है, बताए आप। बादशाह ने कहा, Hazrat Nasiruddin Mehmood Chiragh Dehlavi आप रहमतुल्लाह अलैह बारह सौ चौहत्तर ईस्वी में फैज़ाबाद में पैदा हुए। आप सिलसिला आलिया चिश्तिया के मुमताज सूफ़ी बुजुर्ग हैं, जिन्हें चिराग सिलसिला चिश्ती कहा जाता है। आपके वालिद साहब का नाम शेख याहिया था। आपके दादा सैयद अब्दुल लतीफ़ सबसे पहले हिंदुस्तान आए और कुछ अरसा लाहौर में क़याम के बाद अवध ने मुस्तकिल सकून इख्तियार कर ली। यहीं फैज़ाबाद में नसीरुद्दीन महमूद चिराग दहलवी की पैदाइश हुई। Hazrat Nasiruddin Mehmood Chiragh Dehlavi जब नौ बरस के थे कि आप वालिद साहब इंतकाल फरमा गए। आपकी वालिदा ने दीनी तालीम के लिए आपको अब्दुल करीम शेरवानी के पास भेजा। करीब चालीस बरस की उम्र में दिल्ली पहुंचकर आप Hazrat Nizamuddin Auliya रहमतुल्लाह अलैह के दस्ते हक परस्त पर बैत की। महबूब इलाही ने आपको होनहार मुरीद को लूमे बातिन से नवाजा और जब आपको शरई अहकाम की सख्ती के साथ पाबंदी फरमाते देखा तो खिलाफत से नवाजा। महबूब इलाही ने आपको चिराग दहली के खिताब से भी नवाजा। हे आप चिराग दहलवी रहमतुल्लाह अलैहि अक्सर रोज़े से रहते कव्वाली को खिलाफत सुन्नत करार देते। आपके चाहने वाले अक्सर ये कहते थे, मुझे शेख नसीरुद्दीन चिराग दहलवी की मजलिस से वही खुशबू आती है जिस तरह की खुशबू महबूब इलाही की मजलिस से आती है।
हज़रत अमीर खुर्द किरमानी फरमाते हैं कि एक दफ़ा मैं शेख नसीरुद्दीन महमूद की खिदमत में जा रहा था। रास्ते में एक आदमी ने पूछा, आप कहाँ जा रहे हैं? तो आपने फरमाया, मैं शेख नसीरुद्दीन महमूद अलैह की खिदमत में जा रहा हूँ। उस इंसान ने कहा, मैं भी चलता हूँ। और ये भी कहा, अगर शेख महमूद साहिब करामत हैं तो हमारे सामने शीरीन पेश करेंगे। जब हम आपकी खिदमत में पहुँचे और उस बादशाही दीन के कदम बोसी से मुशर्रफ हुए तो आपने अपने खादिम से फरमाया, पानी लाओ। जब पानी के गिलास हम सबको दिए जा चुके तो हमारे दिल में ख्याल गुजरा कि यह तो पीने की चीज़ है और हमने खाने की चीज़ के लिए कहा था। अभी हम यह बात कर ही रहे थे कि आपने खादिम से फरमाया कि मिठाई लाओ। हमने अर्ज किया कि अभी तो हमने पानी पिया है। फौरन ही आपने इरशाद फरमाया, वह पीने की चीज़ थी और यह खाने की चीज़ है। ये सारी बातें बादशाह बता रहा था और वे सरे अवाम उसे मोहब्बत के साथ सुन रही थीं। बादशाह ने कहा, अभी आगे और सुनो। हज़रत अमीर हसन आपके मुरीदों में से थे। उनका कहना है कि एक वक्त मैं बड़ी मुश्किल में फंस गया, मुतालिबा की वजह से परेशान हो गया। इस मुसीबत के वक्त जब मैं अपने अजीज़ों की तरफ रुख करता या उनसे बातचीत करता जिनसे मेरी बड़ी मोहब्बत थी, तो वो भी मुझसे मुंह फेर लेते। अगर मैं बाजार में सामान बेचता तो कोई न खरीदता। मैं सख्त परेशान और मुश्तरी होकर अपनी परेशानी की हालत में अपने मखदूम शेख नसीरुद्दीन महमूद रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में इस नीयत से हाजिर हुआ, अपनी परेशान मुताल्लिक अर्ज करूँगा और फराहकी और उस मुसीबत से निजात के लिए दुआ का तालिब दरख्वास्त करूँगा। जब मैंने आपकी कदम बोसी की शहादत हासिल की, इसके बाद मैंने अपना हाल बयान करता। शेख ने खुद ही अपनी मेहरबानी से मेरा हाल पूछना शुरू किया। हज़रत ने आपने अपने नूर बातिन से मेरा ख्याल मुझ पर मुंतशिर किया। मैंने सरज़मीन पर रखकर कहा, मेरे दिल में वही बातें थीं जिनसे मखदूम ने अपने नूर बातिन से मुझे मुब्तला किया है और आपने अपनी इस करामत से तकरीर अता फरमाई। ये पूरी वाक़यात सुनने के बाद अवाम में से कुछ लोगों ने कहा, ये तो आम बातें हैं, इसमें कोई भी वाक़या रूहानी मालूमात की नहीं है। बादशाह ने बदनसीबो, थोड़ा सब्र रखो, आगे सुनो। हज़रत मुबारक अलवी के रहमानी का कहना है कि जब मेरा शहज़ादा सैयद मोहम्मद महमूद शेख में मादर में था, अल्लाह पाक उसको नेकनीयती के साथ परवरिश करने की तौफीक अता फरमाए। इसकी अम्मी ने नियत की थी कि अगर मेरे यहाँ लड़का पैदा हुआ तो उसका नाम शेख नसीरुद्दीन महमूद से रखवाओगी और आपके पहने हुए कपड़े से इस बच्चे का पैरहन बनाकर उसे पहनाएगी और उनके सामने उनके कदमों में डाल दूंगी ताकि अल्लाह पाक उसे नेक बख्त बनाए। जब सैयद महमूद पैदा हुए तो मैं हज़रत शेख नसीरुद्दीन महमूद रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में गया। शेख उस वक्त आराम फरमा रहे थे। जब आप बेदार हुए तो आपको मेरी आमद की इत्तिला दी गई। आपने मुझे अपने घर में तलब फरमाया।
और पूछा कि तुम्हारे कितने फर्जंद हैं। मैं यह सवाल सुनकर हैरान रह गया और आपकी कदम बोसी के बाद बैठ गया। बैठने के बाद फिर आपने पूछा कि तुम्हारे कितने फर्जंद हैं। मैंने अर्ज किया कि आज मैं इसी सिलसिले से आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। फिर मैंने आपसे सारा माजरा बयान किया और अर्ज किया कि मेरे फर्जंद छोटी उम्र में वफ़ात पा जाया करते थे। वालिदा सैयद महमूद की नज़र का वाक़या बयान किया। आप दिलचस्पी से सुनते रहे। फिर फरमाया, तुम थोड़ी देर बैठो, मैं नमाज पर लूँ। मैं बाहर आकर बैठ गया। कुछ वक्त बाद आपने मुझे घर में तलब किया। मैंने देखा कि आप मुसल्ले पर बैठे हुए हैं और एक दूसरा मुसल्ला आपके के करीब रखा हुआ है। मुझे मुसल्ला अपने दस्ते मुबारक से अता करके फरमाया कि यह ले जाओ, तुम्हारे काम आएगा। इसी तरह कपड़ा अपने हाथ से इनायत करके रिशाद फरमाया कि इससे अपने सबसे छोटे बच्चे की बहरानी बनाना। इस मौके पर शेख के खादिम ने अर्ज किया कि यह कपड़ा आपकी दस्तार मुबारक से लिया गया है। इसके बाद मैंने अर्ज किया कि बच्चे का नाम अता फरमाइए। मेरी इस बात पर आप कुछ देर सोचने लगे और इरशाद फरमाया कि इसका नाम महमूद रखो। ये सारे वाकया सुनाने के बाद बादशाह ने कहा कि अब बताओ तुम में से कितने अब भी इन बातों को सच नहीं मानते। दोस्तों, इन सवालों के जवाब में अवाम में से किसने क्या कहा, फिर इसके आगे बादशाह ने क्या फैसला लिया, ये जानेंगे इसके वीडियो के अगले एपिसोड में।
मेरे साथियों, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को पूरा देखने के लिए। वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना ना भूले।